सतनाम शिरिवाहे गुरू सहेब जीओ करो बंदना अनक बार सर्ण परो हर राए प्रमकटिय नानक साध संग दुतिया पाओ मिटाए परम सनमानियो गुरूरू गुरू खालसा साध संग जी वाहे गुरू जी का खालसा वाहे गुरू जी की फते चाल रहे लड़ी बार परसांग तान तान शिरी गुर हर गोबिन सहीब जी माहराजी दे अधे आए सात्वे वेच आज आपाँ गुरू जी दी परिख्या लैन वास्ते जहांगीर ने अपनिया बेगमानु पे जन दा परसांग सर्वन करांगे गुरू जी दी परिख्या लैन वास्ते जहांगीर ने अपनिया बेगमानु कया देता सारिया बेगमाने मानपाँ दी गाले जान के बड़ी खुशी मनाई कोई बेगम सोडा साल दी सी, कोई वीहा साल दी सी, ते किसे दी उमर पंजी साल दी सी ओना सारिया ने पहला इशनान कीता, फिर रंगदार स्रेश्ट कपड़े पहन ले सारे गहने हीरे ज्वारात नाल जड़े होय सान गोड मोती यते खरे पाणी वांग चमक दे सन हीरे आते सोने दे बने, सुन्दर चौलडी ये हार बहुत लिश्क दे सन जेडी राजकुत राजे दी लड़की सी, ओ सारिया बेगमा वेचे ज्यादा सुन्दर सी उसदे आखां कमवल दिया पंकडिया वर्याँ सन ओहो हंस दि चाल चल दी सी, उसदे सारे शरीर दे अंग बहुत सुन्दर सन सूर्मे वड़िया आखां ममोले वांग इन्या सुन्दर सन मनों कमवल दे हंकार नो तोड़न वाले काम देव दे बान सन सारे जगद विचों जो चोंड-चोंड के लेंदियां सान ओना दी सुन्दरता दा मैं की वर्नन करा बाशादियां प्रेरियां हो यां चल्पियां आस उपमा कवी दे मान दी होवेगी उर्वशी आद परियां एकठियां होके मानो शिवजी दी पर्ख करन चलिया होन जहां रंबा आद परियां नारद पास उस दे तापनू पांग करन चलिया होन पहला एक दासी नूपे जया जिसने आके गुरु जी नूँ केहा बाशादियां बेगमा तो अड़े दर्शन करना जों दिया हन अंदर होके गुरु जी एकात विच बैठन ताँके सारियां इस्त्रियां पढ़दे विचोना दे दर्शन कर लें हे ती रिजवान गुरु जी ओना दा सिदक पुरा करो जे तो अड़े पास आउन ताँ ओना नू दर्शन देो जद गुरु जी ने ओना दी बहुत बेंती सुनी ताँ गुरु जी एकात विच होके बैठ गए अंतर जामी गुरु जी ने सारियां दे दिलां दी जान के ओना सारियां बेगमानू स्रेश्ट मत देन दी इच्छा तार न की थी बाशादियां बेगमा डोले विच सवार होके गुरु जी दे डेरे पहुँच गईयां आके गुरु जी दे दवारते उतर गईयां अते अनाध तार के गुरु जी दे पास पहुँच गईयां बहुत अशरफियां अते हीरे जवारात लियाईयां सन पहला उपहार गुरुजी देगे तरके बन्धना करकर गुरुजी दे पास बैठ गई या बड़ियान चैलच पीलियाँ औरतां सन टे स्रीरोना दे गोरे सन पला लाके मुँ नंगा कर दियां सन टे फिर एक टक गुरुजी वल विखदियां सन बेवास होके गुरु जी ते मोहित हो रही हैं सन ओना दी हालत वेक के सद्गुर जी ने केहा पहला पोनदा एफ हल पाया है के तो अड़ा सुन्दर सुरूप अनुपम शोब रहा है साड़े पदारत पली परकार पोगधियां हो जिस दी भी इच्छा करदियां हो फारण मिलदा है पीरां फकीरां दी सेवा करो अते मान दा प्रेम बाशा विच तारन करो इस तरियां दा एह अमान है के ओना विच पती तों बगए किसे होर मनोख दी चाहत नहीं होनी चाहिए दी साथगुर जी दे चंगे बचन सोनके ओ गुरु जी दे देल विच काम नू उपजोना चोंदियां सा कैन लगियां है पीर जी दसो तो अडिनाल तो अडिस्त्री नहीं है नौ जवान तो अडियुमर है फिर के में गुजारा होंदा है तो अड़ा सुन्दर अनकों रूप है वेह के कौन परसान नहीं होंदा है अपना मान पौँदा प्रें प्यार क्यों नहीं करते हो ए जवानी फेर नी लबनी होर कोई अना देशते बराबर नहीं है जिस इस्तरी अते मर्द उते पूरन जवानी होवे अते सुन्दर अना दस रूप होवे प्यार बगैर इस जवानी नू व्यार्थ ना गवाओ सरीर दे सारे योग सुखा नू समझो शीरी गुर हर्गोविन जी ने सुनके के हा इस्तरी पोग सब जूना विच पाया है ये सारियां जूना विच एक समान है सूरते कुटे सब ये सुख लेंदे हन पर मनोख ने ये विशेश श्रीर पाया है इसनू सदा खोदानू याद रखना चाहिदा है जिस नाल अनेका जनमा दे दोख दूर हुन दे हन जिस कारण मरंदा कश्ट नहीं हुनदा है जवानी दा सुख दा चार दिन दा है इसनाल प्रेम करंदा विचार ना करो जेडा स्थाई सुख लेना चोंदा है वो सात्गुर्दी सेवा करे ते अल्ला दे नाम दा सिम्रन करे थोड़े सुख दी प्राप्ति लई बहुता नाग वालवे सो मनोख नू बुद्धिवान अते चत्र होना चैदा है तुसी भी सदा पती नाल प्रेम करके खोदा दे नाम दा सिम्रन करो ते शुब मुक्ती प्राप्त करो बेगमा सुण के अपने कपड़ें नों हटोंदियां सन ते अपने सुन्दरांग विखोंदियां सन अनेग बरकार दे हाव पाव करके गुरुजी दा सुरूब वेख बले हार जा रही हैं सन इस्तरी दे सुबा अनुसार काम पैदा करन दे जिनने भी टंगत्री के हन ओना ने गुरुजी दे वास्ते सारे इस्तमाल किते पर गुरुजी दी दृष्टी विच विकार ना आया सैसुबा जिमें पहला सन ओस्तरा ही रहे नैन टेडे करके वेखदियां सन बहा उचियां करके छातियां विखोंदियां सन अपनी सुंदरता विखा विखा के हार गईयां सादगुरुजी विच किसे परकारदा विकार ना जा गया काफी समय तक पास बैठियां रहियां मान पौधी गल कही सुनी सारियां ने जान लिया के एना उते जोर नहीं चल सकदा उठन वास ते फिर मांशा किती हाथ जोड के फिर बंधना किती बेगमाने सचा पीर जानेयां गुरुजी दा जास अते कीर्थी करके पालकयां विच बैठ गईयां फिर परदे अंदर जाके उतार दितीयां जागिर फिर अंदर आया खड़े होके गुरुजी दा पर संग चलाया आज गुरुजी दे पास गईयां सी गंभीर अते स्रेष्ट ती रिजवान गुरुजी नू फिर किस तरा दा विख्या गुरुजी दे बोलन ते वेखन दे गुणा नू तुसी कोड होके केमे डिठा ते केमे वेख्या ओना दा मन विकार सैथ होया के नहीं चित विच इस्तरेदी काठ अनुपव नहीं कर दे हन बेगमा ने हाथ जोड के केहा ओना वर्गा असी पहला कोई नहीं वेख्या हाव पाव ते कई परकार अपने अंग बखाए असी सारिया ने ओना विच काम उपजाउन दा यदन कीता साड़े सारे कर्तव हवा वांग सन गुरुजी समेर परवत वांग अटल रहे सैसुबा पहला वांग ही रहे फिर बड़ी मिठी वाज विच उपदेश सुनाया पती नाड प्रेम करके खुदा दा नाम जपो उपदेश सुन के साड़ा मन रीज गया है बुरे विशे वेक के वेराग उपजदा है राबदे सिम्रन नाड प्रेम हो गया है ये सुन्दरता ये जवानी ये काद एक ताकत ये चतुराई सबनू पाके भी क्यों मन वस विच है कदी किसे राज पिछे दोड़दा नहीं है बंदना योग सारे जगदे पीर हन निश्चे ही ओना ने तो अड़े सरीरती रखवाली किती है इना द सदा ही आदर करना दोहां लोकां विच बहुत पला होवेगा अंतर जामी दिलांदियां गलना जान दे हन महापुरक पूरण वड़े स्वामी हन ओना दी कदी भी अवग्या ना करना हर परकार नाल ओनानू परसान रखना बाशा ने सुनके केहा मैं जान दा हां अते शिरीगुर नानक देवजी दी गदी नू मान दा हां रात नू जाद मैं याद करदा सी ता मेरी साहता करदे सन ते दोमा शेरा नू पिशां हटा दे सन एक हकीम ने मेंनू समझाया गवालीर दे किले विचों अनानू बुलवाओ जिनना राजयानू उमर कैदी सजा दित्ती होई सी मर्न उपरांत ही ओनाने बार ने करणा सी ओनानू अपने नाल केले विचों बाहर ले आये ओनानू छड़ना उचित नहीं सी ओ वड़े दुश्मन सान एना दे कैण होते त्रोंत शड़ते दिवान चंदू एना दा वैरी सी उसने वड़े गुरु सहेब दी अवग्या किती सी एनानू परसन करण वास्ते चंदू नू फड़के एना दे हवाले कर दिता है जेड़ी गल करण लायक भी नहीं सी एना दा आदर मान रखन वास्ते ओ भी किती है होन जिमे मेरा मन शंके विच प्या होया सी उस दा भी निर्णा करके वेख लया है परक करण वास्ते तनू पर जैसी जे एस कारण ओनाने कुछ गुसा किता होवे ओ भी स्वेर मिलके बेंती करांगा जेड़ी पोल हो गई है सारी बक्षाल हमांगा एतियाद गुरु जी दे जासनू सोनके बड़े रासदार अते स्वाधी पोजन छके रात पैंड़े बड़े अराम अते सुखनल सुते स्वेर होनते सारे जागपई जाद हाले सुरज नहीं चड़या सी ओ समय बाशा त्यार होके गुरु जी दे पास चला गया ओ थे जाके वेख्या के बड़े प्रेम नाल कीरतन हो रहा है जेड़ा एकचित होके सुने मुक्ती प्राप्त करदा है सिखांदा दिवान लगा होया सी ओना दे वेच गुरु पगवान जी बैठे होय सान बाशा भी बंदना करके बैठ गया शाबद सुनके मान वेच बड़ा सुख प्राप्त कीता जाद आसादी वारदा पोगपया ता सोनके शिरीगुर नानक देव जीदा जास कीता शिरीगुर हर गोविंजी ने बड़ा आदर कीता दे बचन कहे एह गुरु जी दे नगर नू वेखो एह सब दे दर्शन करंदा स्थान है मान पवितर हुंदा है ते बड़ा पुन मिलदा है एह थे शिरीगुर अमरदास जीदा कार है ओना ने ही इस गोईंदवाल नगर नू वसाया सी आप जी दे पिता जी एना दे पास आय सन एक परगा ने दे कुछ पेंड ओना नू अर्पन कीते सन बाशा ने सुनके केहा मैं नू विखाओ ते मेरे सारे अगण बख्षा आ देओ एसे करके मैं आप जी दे पास बख्षाओन दी आस लेके आया हाँ एस उनके सद्गुर जी ने बहुत सनमान कीता अते केहा शीरी गुर नानक देव जी दी महान किरपा होई है गुरु का अर्दे तुसी सामने रहे हो इस करके तो अनुमान वेच असी अपना ही जाने है इस था तो होन सा डारा वकरा वकरा हो जावेगा तुसी एथों लहोर नो चले जाओ असी होन अमरसर नो चले जावाँगे शहर वेखे बगैर बहुत समाबतीत किता है एस उनके बाशा ने केहा मैं भी तो अडे नाल ही चलाँगा दर्शन करके फिर राहे पह जावाँगा तो अनो नाल लेके अमरसर वेखे फिर बड़े उत्षा नाल लहोर नो चला जावाँगा बाशा दी महान शर्दा जानके शीरी गुरु हरगोमिन जी ने ठीक है किहा फिर गोइंद वाल दे दर्शन कर नवासते देल वेच अनाद पार के त्यार हो गए वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की फते